Good morning guys, welcome to Vidya 24। So guys, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे क्लास नाइन्थ बायोलॉजी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और ये चैप्टर फाइव। चैप्टर का नाम है जीवन की मौलिक इकाई, the fundamental unit of life. तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं ये जीवन की मौलिक इकाई के बारे में। तो ये हम लोग पढ़ने वाले हैं सेल के बारे में, यानी कि कोशिका के बारे में। तो जानकारी लेंगे कोशिका की खोज किन्होंने की थी। तो रॉबर्ट हुक नाम का वैज्ञानिक, जिन्होंने सबसे पहले 1665 में मरे हुए सेल की खोज किया था। ठीक है, तो आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि जीवित खोज, जीवित कोशिका की खोज किन्होंने की थी और कब की थी। जीवित कोशिका की खोज किन्होंने और कब की थी, वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। ठीक है, अब बात कर लेते हैं जो सेल होता है, सेल के अंदर में न्यूक्लियस पाया जाता है और न्यूक्लियस जो होता है वो मेन ऑर्गेन होता है सेल का। सेल के जो चारों तरफ का जो मेम्ब्रेन होता है उसको सेल मेम्ब्रेन कहा जाता है, जो कि, जो कि किस चीज़ से बना होता है, फैट से बना होता है। ठीक है, लिपिड फैट इस चीज़ से बना होता है। और जो पत्ते का, पेड़ पौधा का जो सेल होता है वो सेलुलोज का बना होता है। पेड़ पौधा का जो कोशिका भित्ति होता है वो सेलुलोज का बना होता है। ठीक है, ये छोटा मोटा सेल का इंफॉर्मेशन। सेल के अंदर में बहुत सारे अंगक पाया जाता है, जैसे कि गोल्जी कॉम्प्लेक्स होता है, राइबोसोम होता है, लाइसोसोम होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है। ठीक है, तो और जीवद्रव्य वगैरह, जिसको साइटोप्लाज्म वगैरह बोला जाता है। तो ये जितने भी है सेल के अंगक, ये सब मिल करके और जो वर्क करते हैं वो सेल को रिप्रोड्यूस करने के लिए, सेल के अंदर में जो एक्टिविटीज़ है उसको बनाए रखता है, सेल को जीवित रखता है इन लोग वर्क करके। ठीक है, और जितने भी ऑर्गेन्स है जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, राइबोसोम हो गया, लाइसोसोम हो गया, केंद्रक के अंदर में जो आरएनए डीएनए होता है, सबका अलग-अलग फंक्शन होता है। ठीक है, तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं क्वेश्चंस पढ़ते हुए। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जैसे ही आएगा उनको भी डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन है, इनमें से किसमें डीएनए पाया जाता है। तो पहले तो बात कर लेते हैं डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, तो डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, डीएनए की खोज किन्होंने किया की थी, तो डबल हेलिक्स स्टैंडर्ड जो डीएनए होता है, है ना, इनकी खोज किन्होंने की थी। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, इनकी खोज किन्होंने, किन्होंने की थी, डीएनए की खोज। ठीक है, वॉटसन और क्रिक नाम का जो दो वैज्ञानिक है जिन्होंने मिल करके और डबल हेलिक्स स्टैंडर्ड जो डीएनए है उनका खोज किया था। ठीक है, कुछ इस तरह से डीएनए का स्ट्रक्चर होता है।
अब बात कर लेते हैं जैसे इसका ऑप्शन डीएनए किसमें पाया जाता है, केंद्रक, गुणसूत्र में, माइटोकॉन्ड्रिया में या फिर क्लोरोप्लास्ट में, या इन सभी में। तो इसका सही उत्तर होना चाहिए इन सभी में, ठीक है, इन सभी में। माइटोकॉन्ड्रिया का अपना डीएनए होता है, सेल में तो सेल के केंद्रक में डीएनए तो पाया ही जाता है, और क्लोरोप्लास्ट जो कि पत्तियों के पेड़ पौधा का कोशिका में जो पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट, उसमें भी डीएनए पाया जाता है। तो सेल के अंदर में सेल, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में क्लोरोप्लास्ट, ये सेल के अंदर में सेल बोला जाता है, सेल इंटू सेल। बट अगर इस क्वेश्चन के अनुसार देखा जाए तो इन सभी में डीएनए पाया जाता है। डीएनए क्या है? तो एक, एक अनुवांशिक कड़ी बोल सकते हैं। डीएनए क्या है? एक अनुवांशिक कड़ी, जो कि पापा मम्मी से जो भी गुण है वो बेटे में उन गुणों को ट्रांसफ़र कराने का काम करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, question number two. Question number two क्या है? तो इनमें से किसके गुणसूत्रों का निर्माण होता है? इनमें से किससे गुणसूत्रों का निर्माण होता है, ठीक है, क्रोमोसोम का निर्माण होता है डीएनए से, डीएनए व प्रोटीन से, प्रोटीन से या फिर आरएनए से। तो क्या होगा इसका सही उत्तर? ठीक है, गुणसूत्र का निर्माण किनसे होता है? तो बी नंबर इसका सही उत्तर होगा, प्रोटीन और डीएनए दोनों से। यहाँ पर एक वर्ड आता है प्रोटीन। प्रोटीन क्या है? प्रोटीन जो है वो मेजर सोर्स है न्यूट्रिएंट्स का। प्रोटीन का वर्क क्या है? तो सेलों का मरम्मत करता है, सेल जो टूट फूट जाता है, टूटे फूटे भागों का मरम्मत करता है प्रोटीन। अगर हमारे बॉडी में प्रोटीन ना रहे तो जो घाव होता है, जो चोट लगता है, वो सही तरीक़ा से रिपेयर नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो प्रोटीन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स है और ये मेजर पार्ट है। कार्बोहाइड्रेट के बाद प्रोटीन जो है वो मेजर पार्ट है, ठीक है। एक्चुअल में वसा भी है, बट वो उसका जो एनर्जी फॉर्मेशन का जो टाइम पीरियड है वो ज़्यादा लॉन्ग होता है, करीब चार घंटा का होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, question number three. Question number three क्या बोल रहा है? तो जीन बने होते हैं, जीन किन के बने होते हैं? तो डीएनए के खंड से, माइटोकॉन्ड्रिया या रसधानी से, क्रोमेटाइड क्रोमेटिन धागों से या फिर लाइसोसोम से। ये क्रोमोटिन क्रोमेटिन कहाँ पाया जाता है? क्रोमोसोम के अंदर में क्रोमेटिन होता है, ठीक है ना। लाइसोसोम जो है वो कोशिका का अंगक है, जिसको आत्मघाती की थैली भी कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये ऊर्जा घर कहा जाता है कोशिका का, power house of the cell, ठीक है। और ये रसधानी है, राइबोसोम है, इसको प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डीएनए, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड के खंड या फिर डीएनए जो है वो जीन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, कोशिका की वृद्धि किससे, किसके द्वारा नियंत्रित होती है?
कोशिका की वृद्धि किसके द्वारा नियंत्रित होती है? तो कोशिका झिल्ली के जरिए, गाल्जी उपकरण, माइटोकॉन्ड्रिया या फिर केंद्रक। ठीक है, कोशिका की वृद्धि किसके द्वारा नियंत्रित होती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए केंद्रक, क्योंकि केंद्रक के अंदर में क्या पाया जाता है? डीएनए, आरएनए, ठीक है, और एमआरएनए, उसके बाद प्रोटीन, ये सब जितने भी है जीन, जीन के अंगक, ये सब का सब केंद्रक के अंदर में पाया जाता है। और अगर केंद्रक चाहे तो कोशिका की वृद्धि को कंट्रोल कर सकता है, नियंत्रित कर सकता है, और केंद्रक ही करता है कोशिका की वृद्धि को नियंत्रित। ठीक है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया को तो बता चुके हैं, माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो दो, दोहरी झिल्ली से बना हुआ एक अंगक है, कोशिका के एक अंगक है, जिसमें जितने भी एनर्जी जो है वो संचारित रहती है, स्टोरेज रहता है। किस फॉर्म में? तो एटीपी के फॉर्म में। अब क्वेश्चन आ जाएगा एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के फॉर्म में, के रूप में, ठीक है, एनर्जी स्टोर होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, इसीलिए तो इसको बोला जाता है power house of the cell, मतलब कि कोशिका का बिजली घर। अब यहाँ बात कर लेते हैं इंडोप्ला सॉरी गोल्जी कॉम्प्लेक्स, ठीक है, गोल्जी उपकरण। तो गोल्जी उपकरण क्या है? तो सेल के अंदर में जो भी अवांछित पदार्थ जैसे कि लैक्टिक एसिड वगैरह जो स्टोर हो जाता है, उस चीज़ को पैकेजिंग करने का काम करता है गोल्जी उपकरण, ठीक है। और ये गोल्जी उपकरण का पैकेजिंग करने के बाद जो भी ये प्रोडक्ट होता है वो सेल मेम्ब्रेन के जरिए कोशिका से, कोशिका से बाहर करवाया जाता है, ठीक है। ये कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली के जरिए ही ये लैक्टिक एसिड को बाहर करता है, ठीक है। और पैकेजिंग करने का काम है आपका गोल्जी उपकरण। यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि ये कोशिका झिल्ली जो है, जो कि प्लांट सेल में पाया जाता है, उनका वर्क क्या है? तो कोशिका झिल्ली का मेन वर्क है हानिकारक पदार्थों को सेल से बाहर भेजना और लाभकारी पदार्थों को सेल के अंदर आने देना। इसीलिए तो इसको बोला जाता है परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है। कोशिका झिल्ली को ही बोला जाता है परमिएबल मेम्ब्रेन। जिस तरह से चाय का जो छन्नी होता है, चाय का छन्नी में अगर हम लोग चाय को छानते हैं तो उनकी पत्ती छन्नी में ही छन जाता है, लेकिन जो लाभकारी पदार्थ जो चाय होता है वो प्याला में आ जाकर आता है, ठीक है, प्याला में आकर के गिरता है। तो ये क्या करता है, हानिकारक पदार्थों को छान लेता है और लाभकारी पदार्थों को आगे भेजता है। जिस तरह से ओजोन, ओजोन लेयर क्या, क्या करता है कि सन से आने वाली जो पराबैंगनी विकिरण, जो कि बहुत ज़्यादा हानिकारक विकिरण है, उसको ट्रैप कर लेता है और जो भी विटामिन डी वाला जो लाभकारी किरण है वो हमारी पृथ्वी में भेजता है। तो ये भी एक प्रकार का परमिएबल मेम्ब्रेन की तरह ही काम करती है। उसी तरह कोशिका झिल्ली और कोशिका भित्ति भी परमिएबल मेम्ब्रेन की तरह काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था?
तो रॉबर्ट हुक ने। क्वेश्चन का ऑप्शन है रॉबर्ट हुक, ल्यूवेन हुक या फिर जेनसन ने या स्लाइडेन, स्विन और स्लाइडेन ने। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, यानी कि स्लीडेन और स्वान नाम का वैज्ञानिक जिन्होंने कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। अच्छा, ये स्लाइडेन और स्वान के अनुसार कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन में ऐसा क्या थ्योरी दिया था, इसको आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, ठीक है। स्लाइडेन और स्वान का क्या थ्योरी था कोशिका सिद्धांत को लेकर के, ठीक है, कोशिका को लेकर के। Question number six, question number six बोल रहा प्रत्येक जीव कोशिका में निम्नलिखित में कौन निश्चित रूप में पाए जाते हैं, ठीक है। तो सेंट्रोसोम, हरित लवक, माइटोकॉन्ड्रिया या फिर राइबोसोम। प्रत्येक कोशिका जीव में, ठीक है, एनिमल जीव में राइबोसोम जो है वो निश्चित रूप में पाया जाता है। राइबोसोम, राइबोसोम का वर्क क्या है? तो राइबोसोम का वर्क है कि प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया द्वारा प्रोटीन का उत्पादन करता है, इसलिए तो इसको बोला जाता है प्रोटीन फैक्ट्री। राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री भी कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, अंतःप्रद्रव्य जालिका, जिसको बोला जाता है अंतर्प्रद्रव्य जालिका यानी गोल्जी काय, ठीक है, इसी को तो अंतःप्रद्रव्य जालिका भी बोला जाता है। निम्नलिखित में से किस क्रिया से संबंधित है, ठीक है। तो सॉरी सॉरी ये अंतःप्रद्रव्य जालिका जो होता है वो गोल्जी, गोल्जी उपकरण को नहीं बोला जाता। गोल्जी उपकरण जो होता है, गोल्जी काय जो होता है वो अलग है, और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इसको बोला जाता है अंतःप्रद्रव्य जालिका, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। इनका ये जो है किन कार्य से संबंधित है, इनकी क्रिया जो है कौन सा होता है, तो प्रोटीन का निर्माण या रूपांतरण, वसा का निर्माण, इनमें से सभी, या फिर अंतःकोशिकीय परिवहन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होना चाहिए इनमें से सभी। अंतःप्रद्रव्य जालिका यानी कि, यानी कि ये इनका वर्क जो है वो प्रोटीन निर्माण भी करता है राइबोसोम की तरह, वसा का निर्माण भी करता है और अंतःकोशिकीय परिवहन भी करता है, ठीक है, अंतःकोशिकीय परिवहन भी करता है। तो डी जो होगा इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेवन का, क्वेश्चन नंबर सेवन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, इनमें से किस सजीव कोशिका में केंद्रक नहीं पाया जाता है, ठीक है, इनमें से किस सजीव कोशिका में केंद्रक नहीं पाया जाता है, तो जाइलम वाहिनी कोशिका, सखी कोशिकाएं या फिर जाइलम पेरेन्काइमा या चालनी कोशिकाएं। क्या होगा इसका सही उत्तर? यहाँ पर जो जटिल ऊतक का दो प्रकार का जो कोशिका पाया जाता है, एक है जाइलम, एक होता है फ्लोएम। तो इसको भी हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, जाइलम और फ्लोएम। तो जाइलम जो है ज से स्टार्ट होता है, जाइलम का वर्क क्या है, तो इधर देख लेते हैं हम लोग ट्रिक के अनुसार ज से होता है जल, और जाइलम का भी पहला वर्ड है ज। तो जाइलम जो कोशिका है, जो उत्तक है, वो एक्चुअल में पेड़ पौधे में पाए जाने वाले जो जड़ है वहाँ से जल और खनिज लवण को पत्तियों तक पहुँचाता है। जाइलम ऊतक जल से रिलेटेड करता है, तो जाइलम ऊतक जल को जड़ से, जल और खनिज लवण को जड़ से पत्तियों तक पहुंचाने का काम करता है। लेकिन वही अगर देखा जाए फ्लोएम, तो फ्लोएम जो ऊतक है पेड़ पौधा का, वो पत्तियों में बनने वाले जितने भी स्टार्च के फॉर्म में भोजन है, जो कि फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के जरिए जो भोजन बनता है, उस भोजन को पूरे बॉडी में फैलाने का काम करता है फ्लोएम टिश्यू। ठीक है, तो ये जाइलम और फ्लोएम का वर्क भी यहाँ पे ठीक है। अब बोल रहा है इसमें क्वेश्चन में आ जाते हैं कि सजीव कोशिका में केंद्रक नहीं पाया जाता, वो चलनी कोशिका में होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो झिल्लियों से घिरा हुआ कोशिका द्रव में पाए जाने वाला अंगक जिसमें पाचन, जिसमें क्या बोल रहा है, जिसमें पाचन रसायन व एंजाइम पाए जाते हैं, क्या कहलाते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लाइसोसोम। ठीक है, झिल्लियों से घिरा हुआ कोशिका द्रव में पाए जाने वाले अंगक जिसमें जिसमें पाचक रसायन और एंजाइम पाया जाता है, वो लाइसोसोम कहलाता है। और लाइसोसोम को आत्मघाती की थैली भी कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। तो पादप कोशिका के चारों तरफ पाई जाने वाली झिल्ली को क्या कहते हैं? तो पादप कोशिका के चारों तरफ पाए जाने वाले झिल्ली को प्लाज्मा झिल्ली कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका राइट आंसर होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट, आज के लिए इतना ही, थैंक यू.